हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my YouTube channel Rekha Planet Vlog. मैं थोड़ा सा लेट हो गई थी अपना नेक्स्ट व्लॉग बनाने के लिए, कुछ बिजी शेड्यूल था <laughs> तो उस वजह से मैं अपना कार का व्लॉग बनाने में थोड़ा सा लेट हो चुकी हूँ। एक्चुअली uh, आप जो मेरी लास्ट की जो मेरी वीडियोस uh, हैं तीन चार जो मैंने कार के ऊपर बनाई है, उसको सपोर्ट करने के लिए, मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका thank you so much, दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि मैं हील पे वीडियो बनाऊं, सो मैं आज हील पे वीडियो बनाने जा रही हूँ, हील्स पहन करके, I mean हील्स पहन करके। तो और साथ साथ मैं आपको बीच बीच में गाड़ी के बारे में बताती रहूंगी, ड्राइविंग स्किल्स के बारे में, कि आपको कहाँ कहाँ किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। तो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और ये है मेरी हील्स। सो, आज मैं हील्स पहन करके आज मैं आ, गाड़ी ड्राइव करूंगी। काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे सब्सक्राइबर्स की कि मैं हील्स पहन करके वीडियोस बनाऊं अपनी। सो, स्टार्ट करते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे इंजन स्टार्ट कर रही हूँ और ये हो चुका है इंजन स्टार्ट। उसके बाद आ, मैं क्लच दबा करके फर्स्ट गियर मैंने जैसे डाला, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियोस में भी <clears throat> बता रखा है, क्लच दबाना है। और जब आप हैंड ब्रेक डाउन करेंगे तो आपका पैर लेग ब्रेक पे होना चाहिए। सो मैंने यहाँ पर लेग ब्रेक ब्रेक प्रेस कर रखी थी और अब मैं धीरे धीरे से मैं क्लच से पैर हटाते हुए मेरी गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ेगी। और चलते हैं, आगे बढ़ते हैं इसमें वीडियो में। और पार्किंग से निकालते वक्त जैसे मैंने एक्सीलेटर से सॉरी जैसे मैंने क्लच से हल्का हल्का पैर उठाया, गाड़ी ऑटोमेटिकली मेरी आगे बढ़ी है। और पार्किंग से बाहर निकालने के बाद मैंने हल्का सा एक्सीलेटर प्रेस करा अपना, फर्स्ट गियर पे ही थी मेरी गाड़ी। और जब आप टर्न लेते हो लेफ्ट या राइट पे, तो आपको अपनी गाड़ी फर्स्ट गियर में डाल दी, क्योंकि आपको राइट और लेफ्ट में आपको नहीं पता कि कौन सा व्हीकल आ रहा है, राइट से या लेफ्ट से। जैसे मुझे नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो मैंने अपनी गाड़ी स्लो करके फर्स्ट गियर पे मैंने डाली है। हॉर्न बजा करके मैंने <clears throat> right turn लिया और अभी मेरी गाड़ी फर्स्ट गियर में ही है, तो हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे।
मुझे क्या वीडियो में क्या चीज का बनाना अभी ये बता दो मुझे।
उसके बाद अगर आपको लग रहा है कि आप सेकंड गियर आपको डाल देना चाहिए तो वो सेकंड आप गियर डाल लो। उसके बाद आ गया, देखो मैं आपको ब्रेकर का बताती हूँ। जैसे आपको सपोज आगे ब्रेकर दिख रहा है, ठीक है, ब्रेकर पे आपको हाफ ब्रेक लेनी है, पूरी ब्रेक नहीं दबानी वरना आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी। फर्स्ट गियर में क्योंकि ब्रेकर थोड़ा ऊंचा है ये वाला, फर्स्ट गियर में मैंने गाड़ी डाली है और हाफ ब्रेक लेकर के मैंने ब्रेक ब्रेकर के ऊपर से गाड़ी निकाल ली।
और आपको क्लच प्रेस करके रखना है। जब आप ब्रेकर पे से आप गाड़ी उठाते हो, ब्रेकर पर से आप गाड़ी निकालते हो, तो आपको क्लच भी पूरा दबाना है। हाफ ब्रेक लेकर के आप उस पे से गाड़ी निकाल लोगे। आज मैं आपको थर्ड और फोर्थ गियर के बारे में भी बताऊंगी कि ये कब कब आपको वो डालना है। तो ये मैंने एक क्लच दबा करके मैंने फर्स्ट गियर डाला और हैंड ब्रेक मेरी जब मैंने डाउन करी तो मेरा ब्रेक पे पैर आ गया था। ओके, तो जैसे मैं ब्रेक से पैर हटा करके मैंने धीरे धीरे मैं क्लच छोड़ूंगी जब मेरी गाड़ी फर्स्ट गियर पे है और एक्सीलेटर देना है। आपकी गाड़ी थोड़ी सी स्पीड ले लेती है, दस पंद्रह की जब आपकी स्पीड ले लेती है तो गाड़ी आपको डालनी है सेकंड गियर पे। आपको ज़्यादा टाइम तक आपको फर्स्ट गियर पे गाड़ी नहीं चलानी है, ठीक है। वो आपको मालूम हो जाएगा जब आप जैसे जैसे आप गाड़ी चलाना सीखोगे। तो मैंने फर्स्ट सेकंड गियर फर्स्ट से मैंने सेकंड गियर पे मैंने अपनी गाड़ी डाल दी क्योंकि मुझे स्पीड देनी थी। और ये मैंने डाल दिया है थर्ड गियर क्योंकि मुझे और भी ज़्यादा स्पीड देनी थी क्योंकि आगे रोड अच्छी है ये वाली। और ध्यान रखना है आपको कि सेकंड गियर पे आपकी जो गाड़ी की स्पीड है वो पंद्रह बीस होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। और थर्ड गियर या आप तीस तक भी चला सकते हो, ठीक है। और थर्ड गियर पे आपकी होनी चाहिए गाड़ी तीस से ऊपर, तीस से चालीस के बीच में आप थर्ड गियर पे चला सकते हो। चालीस के बाद आपको डाल देना है फोर्थ गियर, चालीस स्पीड के बाद, ठीक है। फोर्थ गियर पे आप गाड़ी चलाओ, उसके बाद आप अभी आप फोर्थ गियर तक ही रहो जो बिगनर्स हैं। और
गाड़ी करनी है टर्न, और अगेन ब्रेकर आया है अभी, तो मैंने हल्का सा क्लच, हाफ क्लच दबा करके, हाफ ब्रेक दबा करके अगेन मैंने एक्सीलेटर दिया और अभी मेरी गाड़ी सेकंड गियर पे ही है। फिर मैं थर्ड गियर डालूंगी दोबारा, बहुत आराम से, बहुत स्लोली। और कोई ऐसी गाड़ी आ रही थी तो आप एकदम हाफ ब्रेक आप ले सकते हो, हाफ ब्रेक लेकर के क्लच दबाओ। फर्स्ट गियर पे मैंने गाड़ी अपनी डाली क्योंकि गाड़ी मेरी रुक गई थी, आगे टेम्पो आ गया था। और मैं गाड़ी एकदम हाईवे पे ले रही हूँ, साइड में देख करके एकदम साइड मिरर में, पीछे से कोई व्हीकल नहीं आ रहा, उसके बाद आपको हाईवे पे लेनी है। अगेन मैंने सेकंड गियर डाला, एक्सीलेटर पे पैर है मेरा, क्लच दबाया, अगेन थर्ड गियर।
और एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, जैसे सपोज आगे <clears throat> आपको दिख रहा है कि आगे रेड लाइट आ रही है और आपकी गाड़ी थर्ड या फोर्थ गियर पे है, तो आपको सडनली उस टाइम पे आपको गियर चेंज करके गाड़ी स्लो नहीं करनी है। आप अपनी गाड़ी हल्का ब्रेक पे जब आप प्रेस करोगे, हल्के हल्के आप ब्रेक दबाओगे, अपनी गाड़ी स्लो करो, अगर आपकी गाड़ी रुकती है तो तब आप गियर चेंज करो, ठीक है। आप एकदम से गियर चेंज करके फिर आप अपनी गाड़ी स्लो मत करना, आप वहाँ पर रेड लाइट पे आप पहुंचो और अपनी गाड़ी का जो ब्रेक है आप हल्का हल्का प्रेस करो क्लच दबा करके, और आपकी गाड़ी हो जाएगी स्लो। उसके बाद आप उसी के अकॉर्डिंग आप अपना गियर चेंज करो। देखो मैं आपको फ्लाईओवर का भी बता देती हूँ। जब आपकी गाड़ी आप जब फ्लाईओवर के ऊपर ले जाते हो तो आपके आगे व्हीकल्स भी होते हैं, आपके आगे भी होते हैं और आपके पीछे दाएं बाएं दोनों चारों तरफ आपके व्हीकल्स होते हैं। तो आपका जो पैर है वो क्लच पे तो होना ही चाहिए। क्लच अगर आपकी गाड़ी रुक जाती है तो क्लच और ब्रेक आप प्रेस करके रखिएगा, ठीक है। और फर्स्ट गियर में आप गाड़ी उठाना हमेशा, फर्स्ट गियर पे ही आपकी गाड़ी चलेगी फ्लाईओवर के ऊपर अगर ट्रैफिक लगा है तो। तो मेरी गाड़ी है, मैंने देखो अभी क्लच और ब्रेक मैंने प्रेस कर रखा है क्योंकि मेरी गाड़ी अभी रुकी हुई है, क्योंकि आगे जो ट्रैफिक है वो थोड़ा स्लो है। और फर्स्ट गियर के बाद मैंने थोड़ा सा मूवमेंट हुई है ट्रैफिक की, तो मैंने फर्स्ट गियर के बाद मैंने सेकंड गियर डाला। और आज का व्लॉग मैं यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। तो आज मैंने गाड़ी बाहर निकाली थी तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा बहुत मैं आपको गाड़ी के बारे में, आज ड्राइविंग के बारे में आपको बता देती हूँ। तो आज का व्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ।
और आप
आप देखोगे कि आज मेरी गाड़ी पे ऑटो वाले ने पीछे से कितना बड़ा स्क्रैच मारा है, जो कि मुझे पता भी नहीं चला। थोड़ा सा।
सो गाइज आपने देखा है कि आ, मेरी गाड़ी को पीछे से ऑटो वाले ने मार दिया है, बट ऑटो वाले को कुछ कर नहीं सकते सच में। बहुत गंदे तरीके से ऑटो वाले चलाते हैं, वो किसी की परवाह नहीं करते कि किसकी गाड़ी में लगेगी नहीं लगेगी। वो कहीं से भी, मतलब कहीं से भी वो बीच में घुसाने की कोशिश करेंगे, कहीं से भी। तो इनका कुछ कर नहीं सकते सच में। तो आप भी थोड़ा सा इनसे बच के रहो ऑटो वालों से। खैर मैं भी बच के ही निकलती हूँ इनसे, बट आज I don't know कि कैसे गाड़ी में पीछे लग गई है थोड़ी सी, और उसका थोड़ा सा शायद पेंट निकल गया, और ऑटो का जो ग्रीन कलर है वो मेरी गाड़ी पे थोड़ा थोड़ा लग चुका है। तो ठीक है, उसको ठीक करवानी पड़ेगी अभी। और अब जब रोड पे निकलते हो तो सच में कुछ कह नहीं सकते कि रोड पे कब कहाँ क्या हो जाए, बट ठीक है, अपनी तरफ से तो हम लोग सेफ ही ड्राइव करते हैं, और बट दूसरे का कुछ नहीं कह सकते कि दूसरा कैसा ड्राइव कर रहा है, चाहे वो ऑटो हो, चाहे वो टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, कुछ कह नहीं सकते। बट ठीक है, हम लोग सेफ ड्राइव कर रहे हैं, बट ठीक है। और आई होप एनीवेज ये सब चीज़ें चलती रहती है <laughs> जब आप गाड़ी बाहर निकालते हो तो। तो आई होप आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। सो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा मुझे, और सेफ ड्राइव करिए, बस इतना ही कहूंगी। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए ध्यान रखिए और सेफ रहिए। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।